हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का the global information पर। जैसा कि आप सभी को पता है कि समुद्र में कई प्रकार की मछलियाँ पाई जाती हैं, तो आज हम उन्हीं मछलियों में से एक प्रजाति ईल fish के बारे में बात करने वाले हैं। एक ऐसी मछली जो कुछ कुछ सांप की तरह दिखती है, लेकिन इसके अंदर करंट पाया जाता है। समुद्र में लगभग ऐसी 350 मछलियों की प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनके अंदर स्पेशलाइज्ड एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर होने की वजह से वे मछलियां इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकती हैं। इन मछलियों में एक इलेक्ट्रोसाइट नाम का ऑर्गन पाया जाता है। तो ये मछलियां अपने ब्रेन से एक सिग्नल अपने नर्वस सिस्टम के थ्रू उस ऑर्गन तक भेजती हैं। ये मछलियां समुद्र के निचले सतह पर रहती हैं, परंतु हर 10 मिनट पर इन्हें सांस लेने के लिए ऊपर आना पड़ता है। अगर लंबाई की बात करें तो ये 20 से 25 किलो की मछलियाँ तकरीबन 8 फीट लंबी होती हैं। यह मछलियाँ समुद्र के अंदर ही अपना खाना ढूंढ लेती हैं। लेकिन आपको जानकर यह हैरानी होगी कि इनकी आईसाइट बहुत ही कमज़ोर होती हैं, इसलिए वह कम से कम 10 वोल्ट की इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करके आगे देख सकती हैं और उसी इलेक्ट्रिसिटी की मदद से वे अपने शिकार को घायल करती हैं और उनसे अपना पेट भरती हैं। आपको यह बता दें कि ज़्यादातर यह मछलियाँ अपने आप पर डिपेंडेंट होकर जीती हैं, लेकिन जब भी यह मछलियाँ झुंड में पाई जाती हैं तो उन्हें स्वार्म कहा जाता है। आपको यह जानकर काफ़ी हैरानी होगी कि इन मछलियों के इलेक्ट्रिकल ऑर्गन्स इनकी 80% एनर्जी कंज्यूम कर लेते हैं और इसी इलेक्ट्रिसिटी की मदद से ये अपने शिकारी से बच भी पाती हैं और अपने शिकार को पकड़ भी पाती हैं। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इन मछलियों के अंदर 6000 इलेक्ट्रोसाइट सेल्स पाए जाते हैं, जो इनको इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में मदद करते हैं। आपको यह बता दें कि ये जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करती हैं वो 600 वोल्ट की इलेक्ट्रिक करंट होती है, जिससे किसी इंसान की आराम से मौत हो सकती है। आपको यह बात बता दें और आप सभी को यह बात जानकर काफ़ी हैरानी होगी कि अगर एक इलेक्ट्रिक ईल fish को उसके ऊपर छोड़ दिया जाए, उसे जैसा मन वैसा रहे, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा 15 सालों तक रह सकती है। उसका लाइफ टाइम 15 साल तक ही रहेगा। लेकिन अगर उसे कारावास में रखा जाए तो वो 22 से 25 सालों तक ज़िंदा रह सकती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप सभी को वीडियो पसंद आई हो। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसी लगी।